Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको short top with puff sleeve बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये डेढ़ मीटर कॉटन का फैब्रिक लिया हुआ है। आप इसे अपनी पसंद से किसी भी फैब्रिक में से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। और देखिए इसकी जो लंबाई है वो हमें 12 इंच की रेडी रखनी है। तो एक इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। तो हमें तेरह इंच का फैब्रिक कट करना है, क्योंकि आधा इंच हमारा ऊपर से शोल्डर में सिलाई में जाएगा और आधा इंच नीचे से सिलाई में जाएगा। तो टोटल लंबाई हमें तेरह इंच की रखनी है। अभी शोल्डर के लिए हमें साढ़े सात इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि हम इसमें बोटनेक गला बनाने वाले हैं तो शोल्डर हमें साढ़े सात इंच का ही लेना है। और आर्म होल की लंबाई के लिए भी हमें साढ़े सात इंच पर ही निशान लगाना है। साढ़े सात इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेज़रमेंट लेंगे। तो आपकी चेस्ट का जो भी मेज़रमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें दो इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मेरे मेज़रमेंट में जो चेस्ट का मेज़रमेंट है वो छत्तीस इंच का है, तो उसका चौथा भाग नौ इंच होता है और उसमें मैंने दो इंच एक्स्ट्रा लिया है, तो मैंने ग्यारह इंच पर निशान लगाया है। अभी बैक आर्म होल के लिए हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाना है और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक आर्म होल के लिए। अभी नीचे से हम कमर का मेज़रमेंट लेंगे। तो आपकी कमर का जो भी मेज़रमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें दो इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो नीचे से जो मेरी कमर का मेज़रमेंट है वो बत्तीस इंच का है और उसका चौथा भाग आठ इंच होता है, तो उसमें मैंने दो इंच एक्स्ट्रा लिया है, तो मैंने दस इंच पर निशान लगाया है और साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी देखिए गले की चौड़ाई के लिए हमें साढ़े चार इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि हम इसमें बोटनेक गला बनाने वाले हैं। और पीछे की गले की लंबाई के लिए हमें ढाई इंच पर निशान लगाना है और आगे की गले की लंबाई के लिए हमें चार इंच पर निशान लगाना है। और दोनों निशानों पर हमें बोटनेक शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक नेक के लिए। अभी जहाँ पर हमारी आर्म होल वाली लाइन है वहाँ पर हमें आधा इंच पर निशान लगाना है शोल्डर स्लोप के लिए और इस तरह से एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी सबसे पहले हमें बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अभी हम इसमें से एक पार्ट को निकाल लेंगे और एक पार्ट को निकालने के बाद हम इसे वापस से डबल फोल्ड करते हुए फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देंगे।
तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है। अभी देखिए हमें बैक वाला पार्ट इस तरह से फोल्ड करते हुए रखना है, क्योंकि हम बैक पार्ट में कट लगाने वाले हैं नीचे की साइड से। तो नीचे से हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है। इस टॉप पार्ट को हम खोलेंगे तो ये चौड़ाई हमारी तीन इंच की हो जाएगी। डेढ़ का डबल तीन इंच होता है, इसलिए हमने डेढ़ इंच पर ही निशान लगाना है। अभी ऊपर की तरफ से हमें पाँच इंच पर निशान लगाना है। देखिए ऊपर से कट की लंबाई आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, तो मैंने पाँच इंच की ही लंबाई रखी है। आप अपनी पसंद से छः इंच की या फिर सात इंच की लंबाई भी रख सकते हैं। अभी जो हमने नीचे डेढ़ इंच पर निशान लगाया है वहाँ पर इस तरह से वी शेप ड्रॉ करते हुए हमें एक लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी देखिए हमें इसकी कटिंग कर देनी है वी शेप में ही। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर ली है। इसे खोलेंगे तो ये कुछ इस तरह से हमारा कट नजर आएगा। नीचे की साइड हम बेल्ट लगाने वाले हैं तो इसी शेप में हमें कटिंग करनी होगी, यानी कि वी शेप में। तो देखिए इस तरह से हमारे दो पार्ट है आगे और पीछे के लिए। अभी देखिए हम स्लीव की कटिंग करेंगे तो स्लीव को हम दो पार्ट में कट करने वाले हैं। तो सबसे पहले एल्बो लेंथ तक की हमारी स्लीव जो रहेगी उसकी हम कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है उसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है उसकी खुली हुई साइड है। और देखिए इसकी जो लंबाई है वो मैंने नौ इंच की रखी है। ये आठ इंच की लंबाई हमारी रेडी होगी। आप अपनी पसंद से इसकी लंबाई नौ इंच की या फिर दस इंच की भी रख सकते हैं। अभी देखिए ऊपर से जो इसकी चौड़ाई है वो मैंने साढ़े आठ इंच की रखी है। देखिए इस तरह से। अभी कैप स्लीव की लंबाई के लिए हमें तीन इंच पर निशान लगाना है और बंद वाली साइड से भी हमें तीन इंच पर ही निशान लगाना है। तीन इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी जहाँ पर हमारी खुली हुई साइड है वहाँ पर हमें दो इंच पर निशान लगाना है सिलाई मार्जिन के लिए और इसमें हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। जैसे हम नॉर्मल स्लीव का शेप ड्रॉ करते हैं बिल्कुल उसी तरह से। देखिए इस तरह से। अभी नीचे से जो मेरी स्लीव की चौड़ाई है वो साढ़े पाँच इंच की है, तो उसमें हमें डेढ़ या फिर दो इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने डेढ़ इंच ही एक्स्ट्रा लिया है। तो इस तरह से मैंने सात इंच पर निशान लगाया है।
और साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें स्लीव की भी कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने स्लीव की भी कटिंग कर दी है और ये हमारी दो स्लीव है। अभी इस स्लीव के नीचे जो हम अलग से फैब्रिक लगाने वाले हैं उसकी भी मैंने कटिंग कर ली है। तो देखिए मैंने दो पीस कट किए हुए हैं दोनों ही स्लीव के लिए और इसकी जो लंबाई है वो मैंने बारह इंच की रखी है। इसके नीचे भी हम एक और पट्टी लगाने वाले हैं तो इसकी जो लंबाई है वो मैंने बारह इंच की रखी है और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने पच्चीस इंच की रखी है। अगर आप प्लीट्स कम लगाना चाहते हैं तो इसकी चौड़ाई आप कम भी रख सकते हैं, तो मैंने पच्चीस इंच तक की चौड़ाई रखी है। अभी सबसे पहले जो हमारा बैक वाला पार्ट है जिसमें हमने कट लगाया था उसी शेप की हमें पट्टी कट करनी है। तो बैक वाले पार्ट को हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और देखिए मैंने ये एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया हुआ है, इसे भी हमें डबल फोल्ड कर लेना है।
और बंद वाली साइड के ऊपर ही हमें बंद वाली साइड को रखना है। और जो वी शेप में हमने कट लगाया था बिल्कुल उसी शेप में हमें पट्टी के ऊपर भी इस तरह से शेप ड्रॉ कर देना है, यानी कि लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी बैक पार्ट को हम हटा देंगे और जो वी शेप में हमने लाइन ड्रॉ की है उसके आगे हमें एक से डेढ़ इंच का गैप रखते हुए एक और लाइन ड्रॉ कर लेनी है और इसकी कटिंग कर देनी है, तो हमारी पट्टी भी कट हो जाएगी। तो देखिए इस तरीके से हमने पट्टी भी कट कर ली है वी शेप में ही। अभी जो हमने बैक पार्ट में कट लगाया था उसके ऊपर हमें पट्टी को उल्टा रखना है। बैक वाले पार्ट को हम सीधा रखेंगे और पट्टी को हमें उल्टा रखना है। बिल्कुल वी शेप में हमें पट्टी को अच्छे से एडजस्ट करना है और इसके ऊपर हमें वी शेप में ही सिलाई लगा देनी है। देखिए इस तरह से वी शेप में हम सिलाई लगाएंगे। उसके बाद जो पट्टी की बॉर्डर है उसे हम एक बार इस तरह से फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे और पट्टी को उल्टी साइड पर पलट देंगे और इसके ऊपर कवर सिलाई लगाएंगे। उसके बाद जो हमारा नेक है उसके ऊपर भी हमें तिरछी पट्टी साथ ही अटैच कर देनी है। तो तिरछी पट्टी को सीधी साइड से ही रखते हुए इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे और पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड पर मोड़ देना है। और इसी तरह से फ्रंट वाला जो नेक है उसके ऊपर भी हम तिरछी पट्टी अटैच कर लेंगे और पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड पर मोड़ देंगे। तो देखिए मैंने बैक नेक पर भी पट्टी अटैच कर ली है और नीचे जो कट हमने बनाया था उसके ऊपर भी मैंने इस तरीके से पट्टी को अटैच कर लिया है। देखिए इस तरीके से। और फ्रंट नेक पर भी मैंने पट्टी अटैच कर ली है। अभी एक पार्ट को हमें सीधा रखना है और उसके ऊपर दूसरा पार्ट हम उल्टा रखेंगे और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेंगे दोनों ही साइड से। तो देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अभी हम इसमें स्लीव अटैच करेंगे। तो स्लीव को हम सेंटर से ही अटैच करेंगे। सेंटर से जब हम स्लीव को अटैच करते हैं तो स्लीव हमारी परफेक्ट तरीके से बैठ जाती है। तो इस तरीके से सेंटर से ही हमें स्लीव को अटैच करना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। और इसी तरह से दूसरी साइड का जो आर्म होल है उसके ऊपर भी हम स्लीव को उल्टा रखेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। तो देखिए मैंने स्लीव को अटैच कर लिया है दोनों ही साइड से। अभी देखिए जो हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक कट किया था उसे हम अटैच करेंगे स्लीव की नीचे वाली साइड से। तो देखिए ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें उल्टा रखना है और स्लीव को हम सीधा ही रखेंगे। उसके बाद हमें साइड से डेढ़ इंच हमारा जो फिटिंग का है उसे छोड़ देना है और इसके ऊपर इस तरह से हमें छोटी-छोटी प्लीट्स लगानी है। जितनी भी हमारी स्लीव है उतनी हम प्लीट्स को एडजस्ट कर लेंगे। दूसरी साइड से भी हमें डेढ़ इंच एक्स्ट्रा छोड़ देना है हमारा फिटिंग का। और इसी तरह से दूसरी जो हमारी स्लीव है उसके ऊपर भी हमें जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे उल्टा रखना है और साइड से डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन छोड़ते हुए हमें छोटी-छोटी प्लेट्स लगाते हुए इसे अटैच कर लेना है। तो चलिए मैं आपको मशीन पर बताती हूँ।
तो देखिए डेढ़ इंच हमें सिलाई मार्जिन का छोड़ देना है। उसके बाद हमें इसमें छोटी छोटी प्लेट्स लगानी है। चाहे तो अपनी चॉइस के अनुसार इसमें छोटी प्लेट्स भी लगा सकते हैं या फिर बड़ी प्लेट्स भी लगा सकते हैं, लेकिन हम इसमें जितनी छोटी प्लेट्स लगाएंगे उतना इसका लुक बहुत ही सुंदर लगता है। तो इसी तरह से पूरे ही स्लीव के ऊपर हम इसमें छोटी छोटी सी प्लेट्स लगा देंगे। देखिए इस तरीके से हमें छोटी छोटी प्लेट्स लगा देनी है पूरे ही स्लीव के ऊपर। इस तरीके से हमारा ये वाला जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो भी अटैच हो जाएगा स्लीव के साथ। जो हमारी एल्बो स्लीव है उसी के साथ ही हमारा एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है वो भी जॉइंट हो चुका है। देखिए आप देख सकते हैं। अभी जो नीचे वाली बॉर्डर है, जो हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक लगाया था उसकी जो नीचे वाली बॉर्डर है उसमें भी हमें प्लेट्स लगानी है। तो इसमें हम बड़ी बड़ी प्लेट्स लगाएंगे क्योंकि नीचे से हमारा फैब्रिक बहुत ही ज़्यादा होता है, इसलिए हम इसमें बड़ी बड़ी प्लेट्स लगाएंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने नीचे की साइड पर भी प्लेट्स लगा दी है। अभी ये प्लेट्स आपको कितनी एडजस्ट करनी है वो आपको मेज़र करना होगा। तो नीचे से जितनी भी आपकी स्लीव की चौड़ाई है उसमें आपको एक से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो वैसे तो मेरी जो स्लीव की चौड़ाई है वो आठ इंच की है, लेकिन नीचे से हमें थोड़ा लूज़ ही रखना होता है, तो मैंने बारह इंच की चौड़ाई रखी है क्योंकि हमें पहनने में आसानी हो। अभी देखिए हम अलग से एक और पट्टी अटैच करेंगे तो इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने तीन इंच की रखी है। अभी देखिए सीधी साइड से ही पट्टी को हमें स्लीव के ऊपर रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद जो हमारी पट्टी की बॉर्डर है उसे हम एक बार फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे और पट्टी को, आधी पट्टी को हमें अंदर की साइड पर फोल्ड करना है और आधी पट्टी हमें बाहर की साइड रखनी है। इस तरह से हमें पट्टी को अटैच कर लेना है प्लेट्स के ऊपर। इसी तरह से दूसरी वाली स्लीव के ऊपर भी हम पट्टी को अटैच कर लेंगे और पट्टी की बॉर्डर को फोल्ड करते हुए आधी पट्टी हमें अंदर की साइड मोड़नी है और आधी पट्टी हमें बाहर की साइड रखनी है। तो देखिए मैंने पट्टी को अटैच कर लिया है दोनों ही साइड से। आप चाहे तो इसके किनारे पर भी एक सिलाई लगा सकते हैं। तो दोनों ही स्लीव में मैंने पट्टी को अटैच कर लिया है। अभी देखिए हमें टॉप पार्ट को उल्टा कर लेना है और पहले हम इसकी फिटिंग कर लेंगे। तो डेढ़ इंच का गैप रखते हुए हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है। नीचे की साइड हम दो इंच का गैप रखेंगे और इसकी फिटिंग करेंगे। स्लीव में हमें सिर्फ डेढ़ इंच का गैप रखते हुए ही इसकी फिटिंग कर लेनी है दोनों ही साइड से। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से। अभी नीचे की साइड हम इसमें अलग से बेल्ट लगाने वाले हैं। देखिए यहाँ पर हम बेल्ट लगाने वाले हैं। तो उसके लिए मैंने ये अलग से पट्टी कट की हुई है और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने सात इंच की रखी है। एक इंच हमारा सिलाई में जाएगा और ये तीन इंच की पट्टी हमारी रेडी होगी इसे फोल्ड करने के बाद। और देखिए इसकी जो लंबाई है वो कम से कम हमें सत्तर से अस्सी इंच तक की रखनी होगी, तभी हमारा पीछे से बेल्ट अच्छे से बंध पाएगा।
अभी देखिए हमें पट्टी का सेंटर निकालना होगा। आप चाहे तो ऐसी दो पट्टियाँ भी ज्वाइंट कर सकते हैं, अगर आपके पास पूरी लंबी पट्टी ना हो तो। मैंने दो पट्टियाँ ही ज्वाइंट की है, तो ये जो मेरी सिलाई है वो बिल्कुल बीच में ही आई है। अगर आपकी सिलाई बीच में नहीं आती है तो पट्टी को आपको इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए बिल्कुल सेंटर में एक छोटा सा कट लगाना होगा। उसके बाद देखिए ये जो हमारा टॉप वाला पार्ट है उसकी फ्रंट साइड के ऊपर भी हमें इसे इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए बिल्कुल सेंटर में एक छोटा सा कट लगाना होगा। तो फ्रंट साइड में ही हम इसे डबल फोल्ड करते हुए छोटा सा कट लगाएंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने कट लगा दिया है। अभी ये जो हमने पट्टी कट की है उस पट्टी का सेंटर और जो हमने टॉप पार्ट में कट लगाया था उसका सेंटर हमें बराबर मिलाते हुए रखना है। देखिए इस तरह से कट से कट को मिलाना है। उसके बाद हमें पट्टी में सिलाई लगानी है। तो देखिए जो पीछे की साइड हमने कट लगाया है ना, वहीं तक हम इसमें सिलाई लगाएंगे। एक्स्ट्रा पट्टी को हमें छोड़ देना है। और इसी तरह से दूसरी साइड पर भी जो हमारी पट्टी है उसे भी जो हमने बैक साइड में कट लगाया है वहीं तक हमें इसमें सिलाई लगानी है। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है, बैक वाले कट तक ही मैंने इसमें सिलाई लगाई है, आप देख सकते हैं। अभी देखिए ये जो पट्टी हमने लगाई है इसे हमें इस तरह से उल्टा कर लेना है। ये जो हमारी एक्स्ट्रा पट्टी बची है इसे हमें इस तरह से उल्टा कर लेना है। और किनारे पर हम पहले इसमें एक तिरछी सिलाई लगाएंगे, उसके बाद हमें इसमें सीधी सिलाई लगानी है। तो जहाँ तक हमारा बैक वाला जो कट है बिल्कुल वहीं तक हमें इसमें सीधी सिलाई लगानी है, उसके आगे हमें सिलाई नहीं लगानी है। किनारे पर हम एक तिरछी सिलाई लगाएंगे, उसके बाद सीधी सिलाई लगा देंगे। उसी तरह से जो हमारी दूसरी साइड वाली भी जो एक्स्ट्रा पट्टी है उसे भी हमें इस तरह से उल्टा फोल्ड कर लेना है। और किनारे पर पहले हम एक तिरछी सिलाई लगाएंगे, उसके बाद हम इसमें सीधी सिलाई लगाएंगे। जहाँ तक हमारा बैक वाले पार्ट का कट है वहीं तक हमें इसमें सिलाई लगानी है। तो देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है, जहाँ तक हमारा बैक वाले पार्ट का कट है वहीं तक मैंने सिलाई लगाई है। अभी देखिए जो किनारे पर हमने सिलाई लगाई थी वहाँ पर जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर लेंगे और एक छोटा सा कट लगा देंगे कोने के ऊपर। इसी तरह से जो दूसरी साइड पर पट्टी में हमने सिलाई लगाई है उसके किनारे पर भी जो हमने तिरछी सिलाई लगाई है वहाँ पर भी हम एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे और कोने पर हम एक छोटा सा कट लगा देंगे। और कट लगाने के बाद इस पट्टी को हमें सीधी साइड पर पलटना है। तो आप किसी भी नुकीली चीज़ की मदद से इस पट्टी को बहुत ही आसानी से सीधी साइड पर पलट सकते हैं। तो मैं ये पेन की मदद से इस पट्टी को सीधी साइड पर पलट दूंगी। ये पट्टी हमारी काफ़ी चौड़ी है इसलिए इसे पलटना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगा। ये बहुत ही आसानी से पट्टी हमारी पलट जाएगी। उसके बाद इसके कोनों को भी हमें अच्छे से बाहर निकाल लेना है। और इसी तरह से दूसरी साइड वाली जो हमारी पट्टी है उसे भी हमें पलट देना है।
किसी भी पेन की मदद से इस पट्टी को आप बहुत ही आसान तरीके से पलट सकते हैं। तो इस पट्टी को भी हमें सीधी साइड पर पलट देना है। बहुत ही आसानी से पट्टी हमारी सीधी साइड पर पलट जाएगी और पट्टी के कोनों को भी हमें अच्छे से बाहर निकाल लेना है। अभी देखिए दोनों साइड की पट्टी को तो हमने पलट दिया है। तो ये जो बीच वाला हमारा पोर्शन है वही हमारा सिलाई लगाना बाकी रह गया है। तो इसमें आपको किस तरीके से सिलाई लगानी है वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए ये जो हमारी अंदर वाली सिलाई है उसे हमें पट्टी के नीचे दबाते हुए इसके ऊपर सिलाई लगानी है। तो पहले ये जो हमारी पट्टी है इसके किनारे पर हम एक कवर सिलाई लगाते हुए आएंगे और ये जो पट्टी बाकी है हमारी सिलाई लगानी उसे हमें इस तरह से आधा इंच तक फोल्ड करते जाना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगाते जाना है। तो जो हमारी अंदर वाली सिलाई है उसे हमें पट्टी के नीचे दबाते जाना है और इसके ऊपर हम सिलाई लगाते जाएंगे। तो चलिए मैं आपको मशीन पर बताती हूँ। तो ये जो हमारी साइड वाली पट्टी है पहले इसके ऊपर हम एक कवर सिलाई लगाते हुए सिलाई लगाएंगे। आप चाहे तो इस पट्टी को बाद में प्रेस लगाकर भी सेट कर सकते हैं, लेकिन पहले हम इसके किनारे पर एक कवर सिलाई लगाएंगे। देखिए इस तरीके से पट्टी को अच्छे से सेट करना है और इसके ऊपर हमें कवर सिलाई लगाते जाना है। पूरी ही पट्टी में हम कवर सिलाई लगा देंगे। अभी देखिए ये जो हमारा बीच वाली सिलाई है और ये जो हमारी बीच वाली पट्टी है उसे हमें इस तरह से आधा इंच तक फोल्ड करते जाना है। देखिए इस तरह से हम इसे फोल्ड करते जाएंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगाते जाएंगे तो बहुत ही आसानी से हमारी पट्टी फोल्ड हो जाती है और इसके ऊपर हम सिलाई लगाते जाएंगे तो बीच वाला पोर्शन भी हमारा कवर हो जाएगा। उसके बाद दूसरी साइड वाली पट्टी पर भी हम कवर सिलाई लगा देंगे। देखिए इस तरीके से तो पूरी ही पट्टी हमारी बहुत ही फिनिशिंग से लग जाएगी। तो देखिए इस तरीके से हमने पट्टी को लगा लिया है। आप देख सकते हैं बहुत ही फिनिशिंग से हमारी पट्टी लग गई है। अभी अगर आप चाहे तो इसे प्रेस लगाकर सेट भी कर सकते हैं। उसके बाद देखिए ये जो पट्टी हमने लगाई है इस तरीके से इसकी फिनिशिंग आई है, आप देख सकते हैं। अभी इसे हम बैक साइड में अपनी फिटिंग के अकॉर्डिंग टाई अप कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से आप बो बनाते हुए पीछे की साइड पट्टी को बांध सकते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, ये टॉप बनकर हमारा रेडी हो गया है। और देखिए स्लीव में कुछ इस तरीके से इसका पफ आएगा। देखिए और बैक साइड में ये कुछ इस तरीके से नजर आएगा, देख सकते हैं आप। देखिए इस तरीके से इसकी puff sleeve आएगी। आप चाहे तो गैदर्स कम लेकर इसका पफ कम भी कर सकते हैं। इस तरीके से इसका पफ आएगा।
और देखिए इतना शॉर्ट रहेगा, आप चाहे तो इसे जीन्स पर भी पहन सकते हैं या फिर आप प्लाजो के ऊपर भी पहन सकते हैं। So friends, I hope so कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys. अभी हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।